आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशी फल आप को आज का पंचांग और विस्थार जानना है एक-एक investigator में आज के धर्मशिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तार प्रूवर जान सकते हैं, एक-एक मोर्तोगाय में जान सकते हैं का आज के सम्पून रासी फल के वीडियो में हम चर्चा करेंगे 12 रासी यो के रासी फल के, साथ ही हम जाने के रीइगें कमेंट बसंदे जसके अजी जन心 मतारान करोरें ते भी किल्यान खरूर करेंगा में तो आज के 12 रासी का रासी फल आपको बताना आरम करें इससे पहले आईए हम सभी मिलकर एक नज़े डालें आज के गरहों की स्तिती पर क्योंकि गरहों की स्तिती पर पूरा का पूरा रासी फल निर्भर करता है आज गुरु राहु दोनों एक साथ मेश रासी में चंदर्मा, सूर्य, सुक्र, करक रासी में मंगल बुद्ध के साथ सिंग रासी में, केतु तुला रासी में, सनी कुम रासी में विराजित है करक रासी में चंदर्मा सामके पांच बच कर साथ मेरता करने वाल है तो उन्ही सर भी ग्रहों का मिलादला हाल आज के राशी फल में जानेंगे तो आईए बात करेंगे पहली रासी मेश रासी की मेश रासी में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है जिसके फ्लसरूप आज आपको कुछ फसे हुए कारियों को लिप्टाने में सफलता की प्राप्ती होगी आज आपके लिए बहुत अच्छा दिन है बहुत सारे कारियों को खत्म करने में आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे अपने काम को लेकर अगर आप आज संकोच में नहीं रहते हैं तो आपको उसका फाइदा भी मिलेगा आज हो सकता है आपको अपना परवाव जमाने के लिए कहीं जूट भी बोलना पड़े आज आप अपने बच्चों की परहाई में रूची ले सकते हैं व्यापार और धन की बात करें तो आज कहीं भी धन्निवेस करने से बचें हानी हो सकती है आज आपके पैसे ज़्यादा खर्च हो सकते हैं लापरवाही और संकोच में ना परें इससे आपको आपके केरियर में हानी होगी अपने व्यापार में योजना बत तरीके से आगे जद रह सकता है, साथिक कफ का सामना करना पर सकता है आपको, तो अपने स्वास्त का ध्यान रखें। और थंडी चिंहें खाने से तो बिल्कुल बचें। व्यापार और धन की बात करें। तो आज आपका व्यवाहिक जीवन सुख में रहेगा। लेकिन जीवन साथिक के स्व सफलता मिलने के योग बन रहें प्यार के जहार करने के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज के इन बेशन से बनी वे जीए खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सभी प्रकार के चमकी लेनं लगी नमबर चार रहने वाला है बात काज में आपको सफलता मिलेगी कोई पुराना दोस्त भी आपको मिल सकता है आपके संतान को कश्ट हो सकता है तो उसका ध्यान रखें किसी मित्र से आपकी अनवन हो सकती तो अपनी वानी पे नियंतन जोर रखें परिवार के साथ किसी धार्मी के आतरा पर जाने के या धार्म सहीयोग आपको मिल सकता है आज कहीं अगर आप निवेस करेंगे तो फायदे में रहेंगे व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष आज बहतर रहेगा बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज के इन पढ़ाई को लेकर थोड़ी चिंता और निरासा रह सकती है लेकिन आपको चिंता और निरासा से निकल कर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा सफलता इसी से मिलेगी स्वास्ति की बात करेंगे गले या मुह से समधित कुछ परिशानी रह सकती है तो अपने स्वास्ति का ध्यान जओर रखे ठंडी चिये खाने से बिलकुल बज़े प्रेम समंध की बात करेंगे प्रेम समंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है जीवन साथी आज आज आपकी गय तरह के च्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं व्यावाहिक जीवन में भी समरस्ता आपकी बनी रहेगी आज कि चने की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग डाल रंग लगी नम्मर एक रहेगा बात केंगे मेथोन रासिकी मेथोन रासिम जंद्रमा दूसरे अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आपको नदी की दोस्तों और प्रेमी जनों से मदद मिल सकती है किसी अनभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समधान भी हो सकता है आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीज़ें सिखा सकती है आज आपको छोटी छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है तो अपने गुस्से पर नियंतन रखें आत्मी स्वास से आज परिपून रहेंगे परन्तु आए में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रह सकते है अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें सब ठीक हो जाएगा समाज में आपको मान समान की प्राप्ती भी होगी बात करेंगे व्यापार और धन की बात करें तो अपने मन को पढ़ाई में लगावें सफलता आपको इसी से मिलेगी स्वास्त की बात करें ठकान हो सकती है निंद में कमी आ सकती है पुराने रोग आपको आज परेशान कर सकते हैं तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंद की बात के दाम पत्ते जीवन की खुशियां बढ़ सकती है प्रेमियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाले अनुकूल लतीजे मिलने की योग भी बन रहे है और विवाही जातकों के लिए आज विवाह के परस्ताव भी आ सकते हैं आज किन लोहे के बरतन में खाना पकाते हैं खाना खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा और इंज कर लगी नमर रहने वाला चार बात करेंगे कारकरासी की काम दंधा बरहने के लिए जो भी मेहनत आपने पिछले दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा आपके सोचे हुए कारी आज पूर्ण हो सकते हैं अपने अक्रामक रवये की विएसे आप परेसान भी रह सकते हैं आज किसी से कर्ज बिल्कुल ना ले नोकरी करने वाली जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से समन्द विगर सकते हैं तो इसमें सभानी भी बरतनी चाहिए आपको व्यापार और धन की बातकेत आपकी आए में ब्रहतरी होगी व्यापारियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है आज कहीं निवेस करना आपके लिए लाबदायक्सिद हो सकता है लेकिन निवेस सोच समझकर ही करें विद्यार्थी की बातकेत विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने की योगबन है मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें स्वास्तर की बात के आज आपको गैस और एसीडिटी का सामना करना पड़ सकता है तो अपने भोजन पर ध्यानते और मसायदार खानों से बिल्कुल बचें प्रेम समन्त की बात के जीवन साथी से सम्मान आपको मिल सकता है दाम पत्ते जीवन मधूर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज की अच्छा रहने वाला है आज की अरहर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग फालसा ही रंग लकी नुमर नौ रहने वाला है बात केंगे सिंग रासी की सिंग रासिम जंदरमा 12 हुए इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपका मन समाजी कारियों में लगा रहेगा परिवाजनों कसने हैं आप पर बना रहेगा लंबी यात्रा के योग भी बन सकते हैं आपकी यात्रा सुब रहने वाली है कारी छितर में आपकी अधिकारी आपसे पसंद रहेंगे रुके वे फसे वे कारी आपके पूर्य हो सकते हैं वाणी पे अपने नियंधन रखें ज्यादा आत्मे स्वाश में तो बिल्कुल भी ना पड़ें काम इसे आपके ब्लिकर सकते हैं आज आपको अपनी बातें किसी से शेर करने का मन करेगा, लेकिन बातें सेर करने के लिए व्यक्ति का चुना और सोच समझ कर ही करें। व्यापार अधन की बात करें पैसे कमाने के नए मोके आपको मिलेंगे, साथ ही खर्च की अदिकता भी रहेगी। विद्यार्थी की बात केट विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज्यादा मेहनत करना परेगा लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ते भी जरूर होगी स्वास्त की बात के स्वास्त के मामले में आज साब्धानी बढ़ते हैं मौसमी विवानिया आपको परिशान कर सकती है तो अपने स्वास्त का ध्यान जरूर रखें प्रेम समन्त की बात के तो अपने जीवन साथी का रवय या आपको परिशान कर सकता है साथी सुधालों को आज साथान रहने की जरूरत है तो साथान रहे आज के दही खायेंगे तापके लिए सुभ रहेगा आपके लिए आजका सुभ रंग नीलारंग लकी नम्मर आठ रहने वाला है बात करने आरासि की कन्यारसिम चंद्रमा 11 वे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुक परिवार की कलह सुधारने में आपको सफलता मिलेगी पुराने विवाद और परेसानियां खत्म हो सकते हैं सोचे हुए काम आपके पूरे होंगे किस्मत का साथ भी मिलेगा कुछ लोगों के साथ आपके मनमटाव हो सकते हैं जिसके कारन आप जिन्तित भी रहेंगे आज अपने वाहन को साभधानी पूरुवक और नियंतन में चलाएं दुरगटना के योग बन रहें तो आपको थरा सम्हल कर रहना होगा व्यापार और धन की बातकेट आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दभाजी में ना लें आज आपके ज़्यादतर सौक पूरे होंगे खईदारी के योग आपके लिए बन रहें जिसके कारन आपका खर्च भी बढ़ेगा विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों को आज ज़्यादा महनत करने की जोरत है जो विद्यार्थी महनत करेंगे उन्हीं सफलता ज़रूर मिलेगी स्वास्ते की बातकेट आज आपके स्वास्त में थोड़ा उतार चरावा सकता है ठकान और अला से भी बना रहेगा मन में थोड़ी चेरचरापन रह सकती है प्रेम समंद की बात करता आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है आपके प्रेम समंद मजबूत होंगे पती पत्नी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी आज किन बेशन से बनी वी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब लालंग लकी नमर एक रहने वाला है बात करेंगे तुलारासी की तुलारासीम चेंद्रमा दस्मे अस्थान में विराजी थै जिसके प्रसव आज किसी पर ज़्यादा भरोसा करने से बचे कारी छेतर में आपके अधिकारी आपसे परसा न रहेंगे आपके आदमिस्वास में बढ़ोतरी होगी मकान जमीन ज्यादात से समंधित मामले आपके असुलज सकते हैं नई लोगों से दोस्ती हो सकती है आज आपकी बोली गई बात होगा गलत अर्थ भी निकाला जा सकता है तो अपनी वानी पे नियांतन रखें जो भी बोलें सोच समझ कर ही बोलें कहीं घुमने फिरने की योग भी बन सकते हैं आपके व्यापार और धन की बात केट आज व्यापार में परिवर्थन की संभामना बन सकती है कहीं निवेश करना चाहते हैं तो लोगों की सराह निश्ची तोर पर लें खर्च में आपकी बढ़ोतरी होगी जिसके कान आपकी चिंता भी रह सकती है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों की रुची पढ़ाई में बढ़ेगी साथी इसके परिणाम भी अच्छे होंगे तो महनत में कमी ना रखें स्वास्त की बातकेद सीर और पेट से समंदित कुछ परेसानियां रह सकती है अपने भोजन का ध्यान रखें कोई पुरानी बिमारी आपको आज परेसान भी कर सकती है तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंद की बातकेद आज अपने जीवन साथी के पती साकारतमक विचार रखें उनकी भाबनाओं का सम्मान भी करें साथ ही आने वाले दिनों की महतपूर्ण कामों की योजना है उनके साथ सेयर जरूर करें इससे आपके समंद बहतर होंगे आज किन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लालरंग लकी नमर 9 रहने वाला है बात करेंगे विच्ची क्रासी की विश्चीक रासीम चंदर्मा आज नौमे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आज आपकी योजना सफल रह सकती है दिन भाव व्यासते रहेंगे आज अपना काम आप पूरी एक आगरता के साथ भी कर पाएंगे दोस्तों के तरब से कुछ अच्छी ख़वर आपको मिल सकती है संतान से सुख मिलेगा पारिवारिक मामले में थोड़ी उलजिन आपकी बढ़ सकती है धैरी में कमी आ सकती है कारी छेति में आपके इस्तिति में सुधार संभव है व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और निवेस में धनानी की संभवना बन रही है तो सलाह विचार करके ही कुछ कारी करें आचानक से धनलाप की संभवना बन रही है साथ ही आपके खर्ची भी बढ़ सकते है विद्यार्थी की बात करें आज विद्यार्थियों के आत्मी स्वास में बढ़ोत्री होगी जिससे लक्ष को प्राप्त करने में आपको आसानी भी होगी स्वास्त की बात करें स्वास्त आपका ठीक ठाक रहेगा लेकिन अपने पिताखे स्वास्त का ध्यान आपको रखना चाहिए क्योंकि उनका स्वास्त दग मगा सकता है प्रेम समन्त की बात करें तो विवाहित लोगों के लिए जीवन साथी से नोग जोंग भरी दिन रह सकती है तो आपको थोड़ा समल कर रहना होगा समन अच्छे बना के रखने का प्रियास करना होगा और विवाहित लोगों को अपने प्रेम समन में सचेत रहने की जरुरत है आपके प्रेम समन उजागर हो सकते हैं आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है आज किन गेहूं या गेहूं से बनी विच्चिये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज कर सुब रंग गुलाबी रंग लगी नमर पांच रहने वाला है बात करेंगे धनु वासिकी धनु वासिम चंद्रमा आठमें अस्थान में विराजी थै जिसके फ्रसुब आज आपकी सामाजिक महतुके कारियों में व्यस्ता बनी रहेगी आज किसी अंचाहे विव्यक्ति सबकी मुलाकात हो सकती है जिसके कारण आपका मूड भी खराब रह सकता है खान-पार में आपकी रुची बढ़ेगी आपको सरादी जाती है किसी मामले को हलके में न ले कारिच्छत में आपके अपके सफलता की प्राप्ति आपको होगी लोग आपसे खुष भी रहेंगे व्यापार औधन की बातकरित नोकरी और कारी छेत में बदलाव हो सकता है आई के साधनों में बढ़ोतरी होगी खर्च भी आपका बढ़ेगा बिदनेस पार्टनर की मत से व्यापार में लाव होगा मकान या भूमी समंदित कारियों में थोड़ी चिंता आपके आज रह सकती है विद्यार्थी की बातकरित विद्यार्थियों के लिए आज की महनत भार रह सकता है जदा महनत का आपको कम फल प्राप्त हो सकता है तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्त की बात करें आज करीं थकान और अलसे से परिशान रह सकते हैं अपने आपको कम समय दे पाएंगे अपने माता के स्वास्त का ध्यान रखें प्रेम समन्त की बात करें, तो प्रेम प्रस्ताओ आपके विफल हो सकते हैं, विवाद होने की संभावना बन रही है, तो प्यार के जहार करने से आपको आज बचना चाहिए, आज के दही खाएंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब्रांग लकी नमर छे रहने वाला है, बात करेंगे मकर राशी की, मकर राशी न चंदरमा साथ में इस्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुप घर परिवार के सिदी में सुधार लाने के आपके वीचानों को समर्थन मिल सकता है, आपके रोजमनरा के काम पूरे हो सकते हैं, तनाव के सुख में विर्धी होगी, मित्रों का सही होग भी मिलेगा आज बिना वजह वाली विवादों से आपको बचना चाहिए दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है कारिच सहत में आपका वर्चे सो बना रहेगा, दिन भर खुष रहेंगे, प्रसन भी रहेंगे व्यापार औधन की बात करें, तो व्यापार में आज आपकी व्यस्तता बनी रहेगी आर्थे की स्थिति आपकी बहतर भी होगी विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाल है कम महनत में भी ज़्या सफलता की प्राप्ति हो सकती है तो महनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्ति की बात करें पुराने रोग खत्म हो सकते हैं कुम्रासिम चंदरमा छठे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज अगर आप कोई कारी आर्म करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी दूसरों की मदद करेंगे तो उसका फायदा भी आपको कई न कई मिलेगा कुछ छेतरों में नई सुरुआत भी हो सकती है किसी प्रकार के धार्मी कारी करने के योग बन रहें पडिवार की सुक्स विधाओं का विश्तार संभव है संतान के तरफ से थोड़ी चिंता रह सकती है खास करके संतान की गत्य विदियों से वाद विवाद भी हो सकते हैं तो किसी से ऐसी स्थिती ना ने दें विवादों से बिल्कुल बचें व्यापारों धन की बात के व्यापार में नयाकारी आरहम कर सकते हैं लेकिन नयाकारी आरहम करने से पहले वीडियो के अंतिमे जोर जाने आज का सुब समय क्या है सुब समय में ही नयाकारी आरहम करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो निवेश करने में आज आप अचानक से फैसले ले सकते हैं पैसे के लेन देन में किसी के जूट के करन आपको नुकसान हो सकता है कोई अटका हुआ फसावा धन आपको प्राप्त हो सकता है व्यापारी क्यातरा की योग भी बन सकते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको निश्ची तरप होगी स्वास्ति की बात के स्वास्ति आपका अच्छा रहने वाले सुबसुब अंकोरी तनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और स्वास्त भी रहेंगे आप प्रेम समंद की बात के जीवन साथी का सह्योग आपको प्राप्त होगा जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे आज किन चांदि के बरतन में खीर खाएंगे तापकर लिए शूब रहेगा आपके लीए आज का सुब रंग महरुन डंग लकी नमर एक रहने वाला है बात करेंगे मीन डासी की मीन डासीम चंद्रमा पांच में इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब नीजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत आपको मिल सकते है नोकरी और कारवार में आपको अपने विवहार को और विच्छा करने की जुरुरत है अचानक से कहीं आतरा पे जाने की योग बन सकते हैं कामकाज में सफलता मिल सकती है आफिस में या फिल्ड में ज़्यादा समय आपको देना पड़ सकता है आज नकारात्मक सोच आ सकते हैं तो नकारात्मक सोचों से बचें इससे आपके कारी बादित हो सकते हैं व्यापार उधन की बातकेत भहती सुक्सुदावाली चीज़ों में बरोत्री होगी व्यापार में मुनाफ़ा होगा साथी नौकरी कली अनुकूलिसिती बनी रहेगी अपने व्यापार में विर्धी आप कर पाएंगे विद्यार्थी की बात कर विद्यार्थियों को ज़्यादा महहत करना पर सकता है मेनेद करेंगे तो उसका फल भी आपको जरूर मिलेगा स्वास्ति की बात करें स्वास्ति में उतार चरहों के योगबन है लेकिन भोजन सम्मंधिय कोई कुछ दिक्कते हैं तो वो खत्मे भी होंगे प्रेम समन्ध की बात के प्रेम समन्धों में उतरा चरहाओ आ सकते हैं जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा लेकिन जीवन साथी से वाद व्याद में ना परें लारी जगरी भी आपके हो सकते हैं आज की चने की दाल खाएंगे तापके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का शुब रांग गुलाबी रंग लखी नम़र एक रहने वाला है तो मित्रों ये तो थाज के 12 रासी का रासी फल अब जान लेते हैं आज का सुब समय आज का असुब समय यानि की गुलिकाल दिन के 10 बच कर 46 मेर से लेकर दिन के 12 बच कर 25 मेर तक रहने वाला है इस समय में कोई भी नयाकारी आप आरम कर सकते हैं आज का असुब समय निकी राहुकाल दिन के बारा बच कर पचीश मेर से गर दिन के दो बच कर तीन मेर तक रहने वाल है इस समय में कोई भी नया कारी करने से भिल्कुल बचना चाहिए आपको दिशासूला जो उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रियोजन से यातराम बिल्कुल भी ना करें यहाँपर आपको नुक्सान हो सकते हैं और सुबखाद्याज का धनी आ रहेगा धनी है का एक दोना खाकर भी यातराम करेंगे तो छोग इसे के नए कार्य को करेंगे उसमें आपको सफलतात लगेगी। तुम तुम यह तो थाज का संपूनगाल का संपून परासभाल के लिए जोर रहा है धर्मचिक्छा के साथ और देखते रहे हैं धर्मचिक्छा जै माता दिल।